नमस्कार, स्वागत है आपका प्रोफ़ेशनल एस्ट्रोलॉजी पर। मैं यश राज तिवारी आज आप सभी के समक्ष उपस्थित हुआ हूं गुरु राशि परिवर्तन 2024 प्रभाव को लेकर। 1 मई 2024 दोपहर एक बजकर के पचास मिनट पर सुख, समृद्धि, ऊंचाई, धन के कारक देवगुरु बृहस्पति मेष राशि को छोड़कर दैत्य गुरु शुक्राचार्य की साधारण राशि वृषभ राशि में प्रवेश करने जा रहे हैं। सभी लग्न एवं सभी राशि के जातकों के लिए सुख, समृद्धि, धन, शिक्षा, संतान, विवाह, धर्म, भाग्य, लाभ के कारक देवगुरु बृहस्पति क्या लाभ और क्या हानि लेकर के आ रहे हैं, इनके गोचर प्रभाव पर आज हमारी बृहत चर्चा होने जा रही है। देवगुरु बृहस्पति पूरे एक वर्ष तक वृषभ राशि में गोचर करने वाले हैं और 14 मई 2025 के दिन वृषभ राशि को छोड़कर के बुध की राशि मिथुन राशि में प्रवेश कर जाएंगे। यह जो गोचर का प्रभाव है, यह राशिफल मैं आपको आपके जन्म लग्न एवं आपकी जन्म राशि के आधार पर बताने जा रहा हूं। अर्थात आपकी जन्म कुंडली जिस भी अंक से प्रारंभ होती है वो आपके जन्म का लग्न है और जिस भी राशि में आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा स्थित है वो आपकी जन्म राशि है। तो इन्हीं दोनों के आधार पर आप इस राशिफल को देखें। यदि आप अपने लग्न और अपनी जन्म राशि के विषय में नहीं जानते हैं तो आप स्क्रीन पर दिख रहे चार्ट के अनुसार अपनी नाम राशि के आधार पर इस राशिफल को देख सकते हैं। प्रिय दर्शकों, जैसा कि आप जानते हैं कि जो गोचर का प्रभाव मैं बताता हूं वह गोचर का प्रभाव मौसम की तरह होता है। अर्थात आपकी जन्म कुंडली में जो ग्रहों की कंडीशंस हैं, आपकी जन्म कुंडली में जो महादशाएं, जो प्लैनेटरी पोजीशन वर्तमान समय में चल रही है, उसके आधार पर गोचर का फल कम या ज़्यादा, ऊपर या नीचे होता रहता है। यदि आप अपनी जन्म कुंडली का व्यक्तिगत रूप से अध्ययन कराना चाहते हैं तो आप इस वीडियो में फ्लैश हो रहे नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप के माध्यम से संपर्क करके हमारे कार्यालय में अपना पर्सनल अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं, जहां पर आपकी जन्म कुंडली पर व्यक्तिगत रूप से चर्चा हो जाएगी। यदि आप इस कार्यक्रम को देखते हैं और इस कार्यक्रम से आपका कुछ भी लाभ होता है तो आप इस वीडियो को लाइक करिए, साथ ही साथ इस चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि इन फ्यूचर जो भी कंटेंट मेरे द्वारा इस चैनल पर अपलोड किया जाता है उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। यदि इस कार्यक्रम के माध्यम से आपका कुछ भी लाभ होता है तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ में शेयर करें ताकि और भी लोगों का लाभ हो और उसका माध्यम आप बने। अब हम चर्चा प्रारंभ करते हैं राशियों के क्रम में दूसरी राशि अर्थात वृषभ राशि के जातकों के लिए एवं वृषभ लग्न के जातकों के लिए कैसा रहने वाला है देवगुरु बृहस्पति का ये गोचर प्रभाव। वृषभ राशि के जातकों के लिए एवं वृषभ लग्न के जातकों के लिए देखा जाए तो देवगुरु बृहस्पति का गोचर आपकी लग्न आपकी राशि पर ही होने जा रहा है। लग्न में देवगुरु बृहस्पति दिग्बली होते हैं, अर्थात उनको डायरेक्शनल स्ट्रेंथ मिलती है। अब देवगुरु बृहस्पति से संबंधित जितने भी कारकत्व होते हैं, देवगुरु बृहस्पति आपकी जन्म कुंडली के जिन भी भावों को डिनोट करते हैं, जैसे कि इस कुंडली में एट्थ हाउस और इलेवेंथ हाउस, यानी कि एक ऑकल्ट साइंस का भाव है, गुप्त भाव है और एक लाभ भाव है, इनकम का भाव है, आपके सार्वजनिक संबंधों का भाव है, आपके सोशल सर्कल का भाव है।
इन दोनों भावों का स्वामी देवगुरु बृहस्पति लग्न में जाकर के दिग्बली अवस्था में बैठा है। फलस्वरूप इन भावों से संबंधित अब किसी भी तरह का कंफ्यूजन आपके जीवन काल में नहीं रहने वाला, अर्थात किसी भी तरह के ऑकल्ट को लेकर के जो भी कंफ्यूजन थे वो क्लियर हो जाएंगे। किसी भी चीज़ को गुप्त रखना है नहीं रखना है, इसको लेकर के यदि आपके मन में कोई कंफ्यूजन था तो वो क्लियर हो जाएगा। धन आगमन को लेकर के, लाभ को लेकर के, बड़े भाई बहनों को लेकर के या अपने सोशल सर्कल को लेकर के किसी भी तरह के कंफ्यूजन आपके मन में था तो उसमें आपको क्लैरिटी देखने में मिल जाएगी। देवगुरु बृहस्पति नेचुरली देखा जाए तो धर्म के कारक हैं और वो जब लग्न में दिग्बली होकर के गोचर कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं आपके व्यक्तित्व को धार्मिक बनाएंगे। धर्म, कर्म, धार्मिक कृत्यों में आपकी रुचि बढ़ेगी, धर्म से आप जुड़ेंगे, ये कहीं ना कहीं आपके लिए बहुत ज्यादा पॉजिटिव होता हुआ दिखाई दे रहा है। अभी तक वृषभ लग्न एवं वृषभ राशि के जातकों के लिए देवगुरु बृहस्पति का गोचर बारहवें भाव में हो रहा था, जिसके चलते नाना प्रकार की परेशानियां आपको देखने में मिल रही थी, जैसे स्वास्थ्य से संबंधित परेशानियां, पेट जन्य रोग इत्यादि की समस्या, धन आगमन होना परंतु धन का संचित ना होना, व्यर्थ का धन इधर उधर व्यय हो जाना, ये आपकी जन्म कुंडली गोचर कुंडली के आधार पर अभी स्थिति बनी हुई थी। परंतु अब देवगुरु बृहस्पति लग्न में दिग्बली होकर के बैठे हैं तो इन सभी परेशानियों से आपको मुक्ति मिलती हुई दिखाई दे रही है। अष्टम भाव का स्वामी गुरु जाकर के लग्न में बैठा हुआ है। अष्टमेश का लग्न में जाना कई बार आपको भ्रामक रोग या एक कुछ इस तरह के रोग जरूर दे देता है जो कि अपने से संबंधित हो, लाइक देवगुरु बृहस्पति हैं तो पेट से संबंधित रोग हो, परंतु वो लग्न में दिग्बली अवस्था में गोचर कर रहे हैं और यदि आप अपने खान पान पर नियंत्रण बना करके रखते हैं तो अष्टमेश गुरु का लग्न में जाना आपको कहीं कोई परेशानी स्वास्थ्य के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं देगा। परंतु हाँ, यदि आपकी डाइट ठीक नहीं है, आपका आहार जो है वो सात्विक नहीं है, अभक्ष का भक्षण यदि आप करते हैं तो फिर देवगुरु बृहस्पति यहाँ आपको कोई सपोर्ट नहीं करेंगे और आपको अपने से संबंधित यानी पेट जन्य रोग, लिवर इत्यादि से संबंधित परेशानियां देंगे, इसमें कहीं कोई संदेह नहीं है। देवगुरु बृहस्पति लाभेश होकर के लग्न में बैठे हैं, यानी कि आपका व्यक्तित्व जो है वो अब लाभ से जुड़ गया है, यानी कि आप जो भी काम करेंगे, आपके मन में जो भी आइडियाज आएंगे, उन आइडियाज पे काम करके आप काफी अच्छा धन आगमन आने वाले एक वर्ष में एक्सपेक्ट कर सकते हैं और काफी अच्छा धन का आगमन वृषभ लग्न एवं वृषभ राशि के जातकों के लिए आने वाले एक वर्ष में दिखाई पड़ता है। बड़े भाई बहनों के साथ में यदि आपके संबंध खराब हो रहे थे, क्योंकि राहु भी इलेवेंथ में है, तो वो उन संबंधों में सुधार आता हुआ अब आने वाले समय में दिखाई पड़ता है। लग्न में गुरु आपके व्यक्तित्व को भव्य बनाएंगे, आप जो भी बातें बोलेंगे लोग उससे बहुत ही जल्दी प्रभावित होंगे, आपके व्यक्तित्व को प्रभावशाली बनाएंगे और आपको समाज में लोग एक श्रद्धा की नज़र से, पूज्य नज़रों से देखने वाले हैं। तो ये भी कहीं ना कहीं गुरु का गोचर अच्छा है। साथ ही साथ नॉलेज की वृद्धि, नई चीज़ों को सीखने में आपकी रुचि बढ़ेगी, ज्ञान की अधिकता, आप जो भी बात करें उनमें ज्ञानमयी बातें झलक करके आए, इस बात की भी पॉसिबिलिटीज देव गुरु बृहस्पति के लग्न में होने के चलते बनती हैं। लग्नगत देवगुरु बृहस्पति की पांचवी दृष्टि जन्म कुंडली के पंचम भाव पर पड़ेगी, तो प्रेम संबंधों से संबंधित यदि किसी तरह की आपकी परेशानी थी तो उस परेशानी को देवगुरु बृहस्पति राशि परिवर्तन करने के बाद ही ठीक कर देंगे। लव लाइफ में अगर किसी भी तरह की गलतफहमी क्रिएट हो गई थी तो वो भी सॉल्व होती हुई दिखाई दे रही है।
विद्यार्थियों के जीवन काल में यदि परेशानियां आ रही थी, पढ़ाई को लेकर के कंफ्यूजन था, संशय की स्थिति थी, तो वो भी कहीं ना कहीं सॉल्व होती हुई दिख रही है। पढ़ाई इत्यादि के लिए शिक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से वृषभ लग्न एवं वृषभ राशि के जातकों के लिए समय काफी अच्छा दिखाई पड़ रहा है। सप्तम भाव पर देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि पड़ने के चलते यदि आपका विवाह नहीं हो पाया था तो अब पूरे एक वर्ष तक वृषभ लग्न एवं वृषभ राशि के जातकों के लिए विवाह के योग बन रहे हैं। आपको विवाह के लिए प्रयास करना चाहिए, बाकायदा जन्म कुंडली का मिलान करके विवाह के लिए आगे बढ़ना चाहिए। आने वाला पूरा एक वर्ष आपके विवाह के लिए अत्यंत श्रेष्ठ होता हुआ दिखाई दे रहा है। वो नव दंपत्ति जिन्हें संतान की चाहत थी वो संतान के लिए प्रयास कर सकते हैं। आने वाला पूरा एक वर्ष संतान प्राप्ति के लिए अति उत्तम होता हुआ दिखाई दे रहा है। वो दंपत्ति जिनको संतान होने में परेशानियां आ रही थी और आईवीएफ के लिए वो आगे बढ़ना चाह रहे थे, तो मई 2024 के बाद में वो आईवीएफ के लिए भी आगे बढ़ सकते हैं। आईवीएफ के लिए आगे बढ़ने के लिए समय अत्यंत श्रेष्ठ होता हुआ गोचर कुंडली के आधार पर दिखाई देता है। देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि सप्तम भाव पर थी तो ये व्यापार में आपको उत्थान देने वाली है। व्यापारिक क्षेत्र में यदि आप डाउन जा रहे थे, धन आपका नहीं बच पा रहा था, तो व्यापार की वृद्धि, व्यापार का विकास होता हुआ दिखाई दे रहा है। व्यापारिक पार्टनर के साथ यदि आपके संबंध खराब हो गए थे तो वो संबंध में सुधार आता हुआ दिखाई दे रहा है। और किसी भी तरह की यदि मैरिड लाइफ में आपकी प्रॉब्लम थी तो उस प्रॉब्लम का भी सोल्यूशन देवगुरु बृहस्पति आपको देने वाले हैं। तो ओवरऑल ये भी बहुत अच्छा जाता हुआ दिखाई दे रहा है। और देवगुरु बृहस्पति लग्न में बैठ करके अपनी नवम दृष्टि आपकी जन्म कुंडली के नवम भाव पर डालेंगे तो आपकी धार्मिक कार्यों में रुचि बढ़ेगी, धर्म कर्म में आपकी रुचि बढ़ेगी, पूजा पाठ धार्मिक कृत्यों से आप जुड़ेंगे, आपको आपके भाग्य का साथ बढ़ चढ़ करके मिलेगा, क्योंकि गुरु भाग्य के कारक होकर के भाग्य स्थान को देख रहे हैं। जीवन काल में मान सम्मान ऊंचाई की प्राप्ति वृषभ लग्न एवं वृषभ राशि के जातकों को आने वाले समय में देवगुरु बृहस्पति के गोचर परिवर्तित करते ही देखने में मिल जाएगी। साथ ही साथ जब आप धर्म कर्म से जुड़ते हैं तो आपकी थिंकिंग भी पॉजिटिव होती है और लग्नगत गुरु व्यक्ति की थिंकिंग को पॉजिटिव भी बनाते हैं, तो ये भी कहीं ना कहीं बहुत अच्छा दिखाई दे रहा है। उच्च शिक्षा के लिए जो विद्यार्थी प्रयासरत थे, उच्च शिक्षा को आगे कंटिन्यू करना चाहते थे, उच्च शिक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से भी देवगुरु बृहस्पति का गोचर बहुत अच्छा होता हुआ दिखाई दे रहा है। वो जातक जो विदेश में थे और परमानेंट सेटलमेंट चाह रहे थे, उनके लिए भी कहीं ना कहीं ये देवगुरु बृहस्पति का गोचर सहयोगी होता हुआ दिखाई दे रहा है। तो ओवरऑल वृषभ लग्न एवं वृषभ राशि के जातकों के लिए देवगुरु बृहस्पति का गोचर बहुत अच्छा है। बस अपने खान पान पर नियंत्रण बना करके रखना है और अत्यधिक सत्य बोलने से बचिएगा, क्योंकि लग्नगत गुरु भी व्यक्ति को अत्यधिक सत्य बोलने के लिए बाध्य करते हैं और उसके वजह से जिसके चलते आपके शत्रु जो है वो बन जाते हैं। तो आपको इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि अत्यधिक सत्य सत्य बोलिए, बट ऐसा सत्य मत बोलिए जो अप्रिय हो, और अपने आहार को, अपने व्यवहार को दोनों को ही सात्विक बना करके रखिए। अभक्ष का भक्षण ना करें, नॉनवेज इत्यादि ना लें, ड्रिंकिंग हैबिट से दूर रहें, तो आपके लिए गोचर काल ओवरऑल बहुत अच्छा है और कहीं कोई परेशानियां नहीं दिखाई पड़ती हैं। बस आप विष्णु भगवान का मंत्र ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र का जाप करिए। गुरुवार से प्रारंभ करके नित्य एक माला इस मंत्र का यदि आप जाप करते हैं तो मुझे नहीं लगता कि इसके अलावा आपको किसी और उपाय को करने की आवश्यकता है।
तो प्रिय दर्शकों, ये था वृषभ लग्न एवं वृषभ राशि के जातकों के लिए देव गुरु बृहस्पति का गोचर प्रभाव। आशा करता हूं कि वृषभ लग्न एवं वृषभ राशि के जातक मेरे द्वारा बताए गए इस गोचर प्रभाव से संतुष्ट होंगे। यदि आप इस कार्यक्रम को देखते हैं और इस कार्यक्रम से आपका कुछ भी लाभ होता है तो आप इस वीडियो को लाइक करिए, साथ ही साथ इस चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि इन फ्यूचर जो भी कंटेंट मेरे द्वारा इस चैनल पर अपलोड किया जाता है उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। यदि इस कार्यक्रम के माध्यम से आपका कुछ भी लाभ हुआ है तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ में शेयर करें ताकि और भी लोगों का लाभ हो और उसका माध्यम आप बने। आज के इस राशिफल के कार्यक्रम में बस इतना ही रखते हैं। नमस्कार।